हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi ias में आप सभी का स्वागत है। I hope आप सब ठीक ही होंगे। गर्मी थोड़ा सा ज़्यादा पड़ रही है, प्लीज़ अपने आप को मैनेज करिएगा, ठीक है। लिक्विड चीज़ें ज़्यादा लीजिएगा। तो चलते हैं, आज आपका चैप्टर है दक्षिण और मध्य भारत की पर्वत श्रेणियाँ। तो दक्षिण और मध्य भारत की पर्वत श्रेणियाँ से पहले आप लोग ने जो वीडियो नहीं देखा है, जो अब ये सीरियल वाइज से चल रहा है ज्योग्राफी Handwritten notes में, आपको हमने भारत का सामान्य परिचय करवा दिया है, जो उत्तर भारत की जितनी पहाड़ियाँ पर्वत श्रेणियाँ थी करवा दिया है। अब यहाँ पर दक्षिण भारत की पर्वत श्रेणियाँ पहाड़ियाँ करवाएंगे। देखिए आज के ओवरव्यू देख लेते हैं क्या क्या है। तो देखिए हर एक चीज़ बताया गया है, कौन सी भूमि कहाँ पड़ती है, कैसी है, ठीक है। तो देखिए ये इस पीडीएफ को आप Telegram चैनल है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। डेली पीडीएफ वहाँ पर मिल जाएगा आपको, और डेली का पीडीएफ आप डाउनलोड करके उसको रख सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं। ये सब मेनली आपका जो घटना चक्र है, जो शॉर्ट नोट्स ऊपर दिया रहता है और नीचे बॉक्स में आंसर दिया रहता है, उसी का ओवरव्यू यहाँ पर होता है। तो आप सब का रिस्पॉन्स अच्छा आया है इस पर, ठीक है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि आप सबको मैं सोच रहा था ये ज्योग्राफी के अलावा भी एक सब्जेक्ट और करवाऊँ, ठीक है, नहीं तो पेपर आ जाएगा तो थोड़ा सा हेक्टिक सिचुएशन हो सकती है आप सबके लिए, ठीक है। तो अभी पेपर थोड़ा सा दूर है, मतलब दूर भी नहीं कह सकते, नज़दीक ही है। तो मैं सोच रहा था कि आप सब एक Telegram पर पोल दे दीजिएगा कि मैं वहाँ पर पोल तो दे ही दूँगा कि आपको कौन सा सब्जेक्ट और पढ़ना है। तो वहाँ पर कई ऑप्शन होंगे, चाहे आप ज्योग्राफी के अलावा history, polity, economics, environment, science कुछ भी होगा, जिस पर ज़्यादा पोल आएगा वो हम स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो आप Telegram ज्वाइन करके आज ही कल में मैं पोल करवाऊंगा, प्लीज़ वहाँ पर पोल करिएगा, ठीक है। और हम कब स्टार्ट करने वाले हैं, अभी जब हमारा 9000 सब्सक्राइबर पूरा हो जाएंगे उसी के खुशी में आप सबको दूसरा मतलब सब्जेक्ट आ जाएगा, ठीक है। तो च-, दो चार दिन में ही पूरा हो जाएंगे, अगर आप सबकी मतलब आप सबका ही मेहनत होगा उसमें, मेरा कुछ मेहनत थोड़ी होगा, ठीक है। तो चलते हैं, हम शुरू करते हैं। दक्षिण भारत और मध्य भारत की पर्वत श्रेणियाँ और पहाड़ियाँ, ठीक है। तो यहाँ पर आज पढ़ते हैं प्रायद्वीपीय पठार की बात अगर करते हैं तो इसकी आकृति जो होती है वो मेज के समान है, ठीक है। आप घटना चक्र का एक एक पॉइंट देखिएगा, हर एक पॉइंट वहाँ पे मिलेगा, ठीक है। आकृति कैसी है, मेज की आकृति जैसी है। पुराने क्रिस्टलीय, आग्नेय और रूपांतरित शैलों से ये बना है। अब देखिए गोंडवान ये कैसे बना है, गोंडवाना भूमि का जो अपक्षय और अपरदन हुआ है अपवाह के कारण, उसके प्राचीनतम भूभाग को ही प्रायद्वीपीय पठार कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर भी दो भागों में डिवाइड है, जो ऊपर वाला भाग है वो मध्य उच्च भूमि कहलाती है, जो नीचे वाला भाग होता है वो आपका दक्कन का पठार कहलाता है, ठीक है। तो ऊपर वाले जो मध्य उच्च भूमि के बारे में देखते हैं, जो नर्मदा के उत्तर में, तो नर्मदा नदी यहाँ से बहती है मध्य प्रदेश है। तो यहाँ से जब बहती हुई जाती है तो क्या होती है, उसके ऊपर जितना है तो वो मध्य उच्च भूमि कहलाता है, ठीक है, जो मालवा के अधिकतर भागों में फैला हुआ है, ठीक है। तो कहाँ फैला है, मालवा के अधिकतर भागों में फैला हुआ है। अब जैसे हम कहते हैं मध्य उच्च भूमि ये है, ठीक है, तो कह रहे हैं मध्य उच्च भूमि ये है। अगर इसके उत्तर में देखेंगे तो इसके उत्तर में विंध्याचल पर्वत है। तो ये मध्य उच्च भूमि, मतलब अपने दिमाग में रखिए, मान लीजिए यहीं पर मध्य उच्च भूमि है, तो इसके उत्तर में क्या है, देखिए विंध्य पर्वत है। अब इसके ये पश्चिम और उत्तर में, इसके पश्चिम में उत्तर में अरावली है, अब इसके दक्षिण में नर्मदा नदी है, और इसके पूरब में कैमूर की पहाड़ियाँ, गड़जाट की ये सब पहाड़ियाँ पड़ जाती हैं, ठीक है। अब देखिए अरावली के बारे में कुछ देख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि मध्य उच्च भूमि में अरावली के मतलब इसके उत्तर और पश्चिम में है। तो अरावली के बारे में, अरावली की श्रेणी जो है ये गुजरात के पालमपुर से राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली तक। एक बार क्वेश्चन आ गया था कि अरावली पहाड़ी जो होती है, अरावली पर्वत है, कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो वहाँ पर कितने राज्य होगा, गुजरात होगा, राजस्थान होगा, हरियाणा होगा, दिल्ली तक जाती है। तो चार राज्य होंगे। कितने राज्य? चार राज्यों में फैली है, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली। कितने? लगभग 800 किलोमीटर में लंबाई में फैला हुआ है। निर्माण कब हुआ था इसका? प्री कैम्ब्रियन काल में, ठीक है। इसका निर्माण कब हुआ था? प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ था, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है इसका। जो अरावली की बात कर रहे हैं, अरावली का प्री कैम्ब्रियन कई बार पूछ लिया गया है, क्योंकि ये पुराना है बहुत, इंडिया मतलब भारत के सबसे पुराने पर्वतों में से एक ही है। भारत का क्या वर्ल्ड के पूरे पुराने पर्वतों में से एक है, तो इसीलिए पूछ लिया जाता है इसका निर्माण कब हुआ। प्री कैम्ब्रियन 600 से 570 मिलियन वर्ष पुराना है ये। भारत की प्राचीनतम श्रृंखला है, ठीक है। सर्वोच्च चोटी क्या है? गुरु शिखर। इसकी ऊंचाई कितनी है? 722 मीटर इसकी ऊंचाई है। वो सॉरी सात सौ सत्रह सौ बाईस मीटर इसकी ऊंचाई है। सर्वोच्च चोटी गुरु शिखर है। अब देखिए अरावली क्या होता है? अरावली एक अवशिष्ट है। अब देखिए अवशिष्ट उन पर्वतों को कहते हैं, जैसे ये पहले ये पर्वत है, देखिए हम यहाँ पर एक पर्वत बना दिए हैं, इसका ये पहले था, जब बाद में क्या हुआ, इसका ये क्या हुआ, अपर्दित हो गया, ठीक है। कई शक्तियाँ अपर्दित करने में का कारण हो सकती है, लाइक बादल, वो सॉरी वायु भी हो सकता है, आपका बारिश भी हो सकती है, ठीक है, और भूकंप भी हो सकते हैं, कई चीज़ें हो सकती हैं। तो वो क्या है, भूस्खलन भी हो सकता है। तो ये जब अपर्दित होकर क्या हुआ, ऐसे निम्न हो गया। तो ये जैसे अभी अरावली आपका पर्वत है, जैसे दिल्ली में देखे होंगे कहीं आपको लगता है कि कोई पहाड़ है, नहीं, ऐसे ही ऊंची भूमि है, ठीक है।
अब देखिए विंध्याचल, अरावली, सतपुड़ा, ये सब किसके भाग हैं? अवशिष्ट के भी भाग हैं, ठीक है। विंध्याचल जैसे अपर्दित होकर हो जाए, विंध्याचल हुआ, अरावली हुआ और सतपुड़ा हुआ, ये सब इसी के भाग हैं। अब देखते हैं सतपुड़ा के, जैसे सतपुड़ा आ गया तो सतपुड़ा के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। जैसे हर चीज़ पढ़ाओ, हर एक क्वेश्चन आपके पेपर में बना हुआ था। अब देखिए सतपुड़ा के बारे में क्या होता है, ये दक्कन के पठार का भाग है। कौन है? सतपुड़ा दक्कन के पठार का भाग है। विस्तार कहाँ है सतपुड़ा का? गुजरात में, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में इसका विस्तार है। अब देखिए सतपुड़ा जो पर्वत है इसके उत्तर में नर्मदा नदी बहती है और इसके दक्षिण में ताप्ती नदी बहती है। तो ये बहुत बार पूछा गया है, सतपुड़ा पर्वत के उत्तर में क्या कौन बहती है? सतपुड़ा के उत्तर में नर्मदा नदी बहती है और सतपुड़ा के दक्षिण में ताप्ती नदी बहती है। ये आपको याद रखना है। अब देखिए सबसे ऊंची चोटी सतपुड़ा की धूपगढ़ है, पंचमढ़ी में स्थित है सबसे ऊंची चोटी, ठीक है। कौन? धूपगढ़ है जो पंचमढ़ी में स्थित है। महादेव पहाड़िया सतपुड़ा पर्वत श्रेणी का भाग है जो एमपी में आती है। क्वेश्चन पूछा गया था कि जो महादेव की पहाड़ियाँ हैं किसका भाग है, तो ये किसका भाग है? सतपुड़ा पर्वत श्रेणी का ही भाग है जो एमपी में है। अभी देखिए इसी सतपुड़ा में तीन आते हैं, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। ये तो इतना हो गया। इस पेज में एक चीज़ और अभी पढ़ना है, ठीक है। ये इसलिए मैं नहीं बताया इसको, ठीक है, क्योंकि ये यहाँ पर ये देखिए, अब देखिए यहाँ पर क्या है, नल्ला मलाई है, ये ये जावादी है, ये नीलगिरी है, ये अन्ना मलाई है। अब देखिए यहाँ पर ये क्या है, नल्ला मलाई। तो आपसे पूछा था, आपके आईएएस 2005 में क्वेश्चन आया था कि ऊपर सबसे कौन है, तो ऊपर सबसे नल्ला मलाई पड़ता है, उसके नीचे कौन सा पड़ता है, उसके नीचे आपका पड़ता है जावैदी, ठीक है। दो नंबर यहाँ लिखा गया ना, देखिए दो नंबर, वो आपको मतलब मैप में ऐसे ही मिलेगा उस पीडीएफ में। तीन नंबर पे क्या है, नीलगिरी, तो तीन नंबर पे नीलगिरी, चार नंबर पे वो ये अन्नामलाई। चार नंबर का मैंने कहा, मैं एक के लिए कर रहा हूँ कि एक नंबर नॉर्थ में, चार नंबर साउथ में। नॉर्थ में नल्ला मलाई जो आंध्र प्रदेश के एरिया में पड़ती है, जावादी, नीलगिरी, नल्ला मलाई, अन्नामलाई, ठीक है। तो ये सब पहाड़ियाँ आपके कहाँ पर, ये नॉर्थ से साउथ के बीच में याद रखेंगे। आईएएस में आया है तो आपके पीसीएस में भी आ जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर मुझे लगता है सब कुछ कि अभी ये सब जो है पहाड़ियाँ ये सब बताएंगे, ठीक है। आगे यहाँ पर देखते हैं पश्चिमी घाट की बात करते हैं। पश्चिमी घाट के बारे में जितना यहाँ लिखा गया है ये सभी फैक्ट पूछे गए हैं आपके पेपर में। अब देखिए ये पूछा गया था आपके पेपर में कि जो पश्चिमी घाट है ऊपर जो इस देखिए ये क्या है, साउथ है, ठीक है, और ये क्या है, नॉर्थ का एरिया है। तो ये साउथ का एरिया है, नॉर्थ का एरिया है, तो ये बताइए साउथ नॉर्थ का एरिया ज़्यादा ऊंचा है कि साउथ का एरिया ज़्यादा ऊंचा है? पश्चिमी घाट की ही सिर्फ बात कर रहे हैं। तो पश्चिमी घाट में जो नॉर्थ का वो साउथ का एरिया है वो ऊंचा है, दक्षिण की अपेक्षा कम ऊंचा है। कौन सा? नॉर्थ के एरिया, ठीक है। तो साउथ का एरिया जहाँ केरला उल्ला है वो ज़्यादा ऊंचा है, और जहाँ पर मुंबई और ये कर्नाटक पड़ता है वो कम ऊंचा है, ठीक है। तो याद रखेंगे ऊंचाई किसकी ज़्यादा है, साउथ में ज़्यादा ऊंचा है, नॉर्थ में कम ऊंचा है। दक्षिण की अपेक्षा कम ऊंचा है क्या है, नॉर्थ है, पश्चिमी एरिया मतलब पश्चिमी घाट, नॉर्थ में जो पश्चिमी घाट है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे, ये क्वेश्चन पूछ लिया गया था। और देखिए पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है, ये तो याद ही रखना है। सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अनाईमुड़ी सबसे ऊंची चोटी है पश्चिमी घाट की, जिसकी ऊंचाई है दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर है, ठीक है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अगर पूछे तो अनाईमुड़ी ही है, डोडा बेटा मत करिएगा, वो दूसरे नंबर पे आता है। अनाईमुड़ी है जो दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर है। औसत ऊंचाई कितनी है? पश्चिमी घाट की पूछ रहे हैं, ये तो सिर्फ अनाईमुड़ी की बता रहे थे, ये पश्चिमी पूरी घाट की औसत ऊंचाई, ठीक है। तो पश्चिमी कैसे औसत ऊंचाई देखिए, जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक ज़्यादा ऊंचा हो गया और एक एकदम कमी हो गया नीचे है, तो वो औसत निकल जाएगा, तो औसत बारह सौ मीटर ही है, मतलब औसतन बारह सौ मीटर आपको ऊंची चढ़ना ही पड़ेगा तभी पश्चिमी घाट के शिखर पर पहुँचेंगे। केरल सर्वपर्वतम के नाम से जा, जाना जाता है, जो केरल में या किस नाम से, सर्वपर्वतम के नाम से जाना जाता है, ये याद रखेंगे। विस्तार गुजरात से लेकर तमिलनाडु तक लगभग पंद्रह सौ किलोमीटर तक, तो इसका विस्तार पूछ लिया गया था कि इसका विस्तार कहाँ है, तो गुजरात से तमिलनाडु तक पंद्रह सौ किलोमीटर। पश्चिमी ढाल तीव्र खड़ा है, पूर्वी ढाल सीढ़ी नुमा है, ठीक है। तो इसका पश्चिमी ढाल, ये इसकी बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, ये इसकी बात नहीं कर रहे हैं, इसकी तभी बात है, पश्चिमी ढाल कह रहे हैं, तो ये इसी में देख रहे हैं। ये मान लीजिए पश्चिमी घाट है, ये इसी पश्चिमी घाट, इसमें कह रहे हैं पश्चिमी ढाल, तो ये ये वाला ढाल और ये इस वाला ढाल का, तो ये वाला ढाल जो है ये सीढ़ी नुमा है, इसीलिए सभी नदियाँ इधर चली जाती हैं, ठीक है। तब ये मैं ये इंडिया बना रहा हूँ, ठीक है, तब यहाँ पर बंगाल की खाड़ी है, इसी की बात, ये सीधा सीढ़ी नुमा है और इधर एकदम तीव्र ढाल है। तीव्र ढाल इस कैसे, क्योंकि जितनी भी नदियाँ आती हैं वो तो मतलब टूट के गिर ही पड़ा, यहाँ पश्चिमी घाट टूट के समुद्र में गिर पड़ा, तो एकदम पूरा खड़ा ही हो गया ना, तो मतलब एक ऊंचाई पे हो गया, इसीलिए यहाँ जितनी नदियाँ आती एस्चुरी बनाती है, जलप्रपात ज़्यादा बनाती है इस साइड, ठीक है, तो याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर देखेंगे 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक पश्चिमी घाट मुख्यतः बेसाल्ट शैलों से गोवा के दक्षिण ग्रेनाइट और नीस शैलों से निर्मित है। तो 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक, मतलब 16 डिग्री जो उत्तरी अक्षांश साढ़े तेईस इधर जा रहा है तो 16 तक ये कह रहा है कि पश्चिमी घाट मुख्यतः बेसाल्ट शैलों से निर्मित है। ठीक है, तो ये याद रखेंगे। गोवा में दक्षिण ग्रेनाइट और नीस, गोवा से दक्षिण मतलब ये यहाँ पर जो मान लीजिए गोवा है, यहाँ से इसमें बता दे रहा हूँ, मान लीजिए यहाँ पर गोवा है, गोवा से इधर दक्षिण में क्या है, ग्रेनाइट और नीस से निर्मित है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। ये तो आप पश्चिमी घाट के बारे में थोड़ा सा जान गए। अब यहाँ पर देखते हैं किसके बारे में, थोड़ा सा ये भी पूछ लिया गया था कि मिकिर पहाड़ियाँ कहाँ है, तो मिकिर पहाड़ियाँ असम में है, मिकिर पहाड़ियाँ। ठीक है, असम में ये याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा हमने आपके लिए लिखा है, यह महाराष्ट्र में नहीं गुजरात में है। कौन सी पहाड़ी? जो मांडो पहाड़ी है, याद रखेंगे मांडो पहाड़ी महाराष्ट्र में, क्योंकि ये फेवरेट क्वेश्चन है आपके लोक सेवा आयोग का। क्यों? क्योंकि ये पूछ बार बार यही पूछता है, दो बार पूछ चुका है, मैंने यहाँ लिख भी दिया गया है, दो बार पेपर में यम एच करके आ चुका है, लेकिन आपको गुजरात लगाना है। ठीक है, एक बार 2011 दोनों में, 2011 में ही आया था, एक बार प्री में आ गया था, उसी साल मेंस में भी आ गया था। यही पूछा जाता है कि मांडो पहाड़ियाँ कहाँ पर है, कह रहे हैं ये गुजरात, वो महाराष्ट्र में है, तो मांडो पहाड़ियाँ गुजरात, महाराष्ट्र में नहीं गुजरात में है। ठीक है, तो ये महाराष्ट्र, एम एच मतलब महाराष्ट्र में नहीं गुजरात में, इसलिए मैं लिख दिया हूँ। आप जैसे नोट्स देखेंगे तो आपको अच्छा से पता चल जाएगा, फिर नहीं बोलेंगे। अब देखिए तमिलनाडु राज्य में जावादी पहाड़ी कहाँ है, तमिलनाडु। एक बार मैं फिर बता देता हूँ, पहले नल्ला मलाई आएगा, फिर जावादी आएगा, फिर नीलगिरी पहाड़ी आएगा, फिर अन्नामलाई फिर आएगा, फिर सेवराय। सबसे दक्षिण में कार्डमम पहाड़ी, ये भी पूछ सकता है कि सबसे दक्षिण में कौन सी पहाड़ी है, कार्डमम पहाड़ी, जिसको इलायची की पहाड़ी कहते हैं। आंध्र प्रदेश एवं तेलंगाना के मध्य सीमा बनाती है कौन, नल्लामलाई पहाड़ी। नल्लामलाई पहाड़ी के बारे में यहाँ बात हो रही है जितनी है। ठीक है, तो नल्लामलाई पहाड़ी आंध्र प्रदेश तेलंगाना के मध्य सीमा बनाती है। ये पहाड़ियाँ कृष्णा और पेन्नार नदी के मध्य स्थित है। किस नदी के? कृष्णा और पेन्नार नदी के मध्य स्थित है। ये महानदी से नीलगिरी पहाड़ी के मध्य विस्तृत है। तो ये महानदी से और नीलगिरी, जैसे महानदी यहाँ बह रही है और नीलगिरी पहाड़ी यहाँ, तो इसी के मध्य नल्लामलाई पहाड़ी है। ठीक है, विस्तृत है। अब देखिए, ये देखिए नल्लामलाई पहाड़ी यहाँ लिख दिया हूँ, ऊपर महानदी है, नीचे नीलगिरी पहाड़ी है। तो ऐसे मैं डायग्राम बना दिया हूँ ताकि सिर्फ आपको एक बार देखने से ही पता चल जाए। अगर कभी भी आपको लगेगा ये ये क्वेश्चन ऐसा नहीं है, दूसरी तरह से है, तो आप घटना चक्र में देख लीजिएगा, एकदम सेम टू सेम जैसे है वैसे ही यहाँ पर लिखा गया, कोई चेंज नहीं किया गया है। ठीक है, तो आप सब एकदम बिलीव के साथ यहाँ पर पढ़ सकते हैं। ठीक है, अब देखिए नीलगिरी पहाड़ी कौन सी है, तो नीलगिरी पहाड़ी के बारे में हम बात करते हैं, इसको पहाड़ों की रानी कहते हैं। क्या कहते हैं? पहाड़ों की रानी कहते हैं। नीलगिरी पहाड़ियाँ पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट का जो मिलन स्थल है, ये देखिए हमने ऐसे बना दिया है ताकि तो जो पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट का मिलन स्थल वो नीलगिरी पहाड़ी पर ही होता है, सम्मिलित स्थल। ये देखिए ना। अब देखिए सर्वोच्च चोटी कौन है? दोदा बेटा है। तो सर्वोच्च चोटी दोदा बेटा है, वहाँ 2900 कुछ किलोमीटर था, यहाँ 2600 कुछ मीटर है, ठीक है। तो ये सोचिए, मतलब हमेशा दोडा बेटा ही मत लगाइएगा, दोदा बेटा नीलगिरी के अगर पूछे वहाँ पर क्वेश्चन डबल आएगा। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तब आप क्या करेंगे? अनाईमुडी। नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो आप क्या बताएंगे? दोदा बेटा, ठीक है। दक्षिण भारत की प्रसिद्ध जनजाति जो टोडा जनजाति है यहीं निवास करती है। ये भी क्वेश्चन आ चुका है कि टोडा जनजाति कहाँ निवास करती है, यहीं पर निवास करती है। चलते हैं यहाँ देखते हैं। नीलगिरी पर्वतमाला तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक राज्यों में विस्तृत है। कहाँ पर, अगर आपसे पूछा जाए कि नीलगिरी कहाँ कहाँ विस्तृत है, तीन राज्यों में, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक राज्यों में विस्तृत है। अब देखिए थोड़ा सा कैमूर के बारे बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर जितना भी ये सर्किल किया गया उसी के बारे में बात हो रही है। कैमूर पहाड़ियाँ मध्य प्रदेश से बिहार के सासाराम तक फैली हुई हैं। कहाँ तक? कैमूर पहाड़ियाँ मध्य प्रदेश से बिहार के सासाराम तक फैली हुई हैं। अब गढ़जात पहाड़ियाँ उड़ीसा राज्य में स्थित हैं। यहाँ गोंड, इसी में गोंड जनजाति उड़ीसा में इसी पर निवास करती हैं। तो गढ़जात पहाड़ियाँ कहाँ? उड़ीसा राज्य में स्थित हैं। अब देखिए दो हो गया इधर, इधर अजंता पहाड़ी, इसका विस्तार केवल महाराष्ट्र में। जैसे हम मांडवी पहाड़ी पूछ कह रहे थे कि पूछ रहा था बार बार कि इसका कहाँ है, तो आप बार बार लगाइए गुजरात में है, महाराष्ट्र में नहीं है। इसी प्रकार अजंता का लगाइए, या महाराष्ट्र में है, गुजरात में नहीं है। तो बदला दोनों लोग का पूरा हो गया। एक बार हम पढ़ रहे थे मांडवी पहाड़ी गुजरात में, एक बार अजंता पहाड़ी पढ़ रहे हैं महाराष्ट्र में। अजंता गुफाएं तो महाराष्ट्र में है, ऐसे पता ही होगा आपको। सेवराय पहाड़ियाँ, सेवराय पहाड़ियाँ तमिलनाडु के सलेम के पास स्थित हैं। कहाँ पर? तमिलनाडु में। जावेदी और सेवराय पहाड़ियाँ सब पूरी तरह से यहीं तमिलनाडु में ही स्थित है। पूर्वी घाट का हिस्सा है। तमिलनाडु का प्रसिद्ध हिल स्टेशन यारकाड, यारकाड जो तमिलनाडु का प्रसिद्ध हिल स्टेशन है यहीं पर स्थित है। कौन सा? यारकाड। एक बार फिर हम पढ़ेंगे जो आईएएस का क्वेश्चन आया था। पहले ऊपर नल्ला मलाई है, फिर आपका कौन सी आएगी? जावेदी आएगी, फिर नीलगिरी आएगी। ये देखिए थोड़ा सा मैं यहाँ पर आपको दिखाई देता हूँ। ये देखिए ये जावेदी पहाड़ी है, देखिए जावेदी पहाड़ी ये वाला यही है। तो ये देखिए ऊपर है नीलगिरी वाला, ये देखिए ये वाला है नीलगिरी। तो नीलगिरी ये है और ये ये है, तो ऊपर कौन हुआ? जावेदी हुआ ना। तो जावेदी, फिर नीलगिरी, फिर अन्नामलाई, फिर सेवराय, फिर कार्डमम, ऐसे याद करिए। तो फिर पहले नल्ला मलाई, फिर जावेदी, फिर नीलगिरी, फिर अन्नामलाई, ठीक है, ये याद रखेंगे, आपके पेपर में पूछ सकता है क्योंकि जो आईएएस में आ जाता है पीसीएस में ज़रूर आता है। कार्डमम के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। कह रहे हैं कि कार्डमम के बारे में केरल के दक्षिण पूर्वी हिस्से में, तमिलनाडु के दक्षिण पश्चिमी हिस्से में अवस्थित है। मतलब कहने का इनका क्या मतलब है, इनका कहने का मतलब है कि जो कार्डमम पहाड़ियाँ हैं वो केरल और तमिलनाडु दोनों जगह स्थित है। तो ये लोअर पीसीएस में क्वेश्चन भी बना दिए थे 2010 में कि जो कार्डमम पहाड़ियाँ हैं किस किस राज्य में स्थित हैं। तो कई लोग केरल ही लगा के चले आए थे क्योंकि मसाला केरल बस दिमाग में यही था। नहीं कि ये कार्डमम पहाड़ियाँ क्या है, ये तो केरल और तमिलनाडु दोनों में है, क्योंकि जो जैसे ये है ये तो इस साइड का जो तमिलनाडु का है और केरला का इस साइड, इसी के बीच में है। तो तमिलनाडु का दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम मतलब जैसे ये बना रहे हैं तो इस साइड दक्षिण पश्चिम हुआ, और ये केरल का दक्षिण पूरब, तो दक्षिण पूरब केरल के इधर जाएगा। तो ठीक है, तो याद रखेंगे, सिर्फ इतना याद रखेंगे कार्डमम पहाड़ियाँ दोनों जगह हैं। इन पहाड़ियों पर इलायची की खेती की जाती है, कन्याकुमारी से सटी हुई है, ठीक है, तो कन्याकुमारी से सटी हुई हैं। रामगिरी पहाड़ियों की बात करते हैं, तेलंगाना में स्थित है या पूर्वी घाट या महेंद्र पर्वत का हिस्सा है। तो रामगिरी जो पहाड़ी है ये विवादित थोड़ा है क्योंकि ऐसे ही थोड़ा सा कुछ है छत्तीसगढ़ में भी रामगिरी की पहाड़ियाँ हैं, तो याद रखेंगे। तेलंगाना में स्थित पूर्वी घाट और महेंद्र पर्वत का हिस्सा है ये रामगिरी, एक याद करेंगे। मैकाल सतपुड़ा श्रेणी का पूर्वी भाग है। अब देखते हैं यहाँ पर, ठीक है, मैकाल सतपुड़ा श्रेणी का पूर्वी भाग है जो एमपी में है, छत्तीसगढ़ में विस्तृत है। अभी मैकाल के बारे में इतना भर भर के क्वेश्चन आया है, वो मैं सब दिखाऊंगा आपको। ये देखिए, अब देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ये मैं यहाँ पर वो करता हूँ, एक यहाँ पर सतमाला पहाड़ी है, ठीक है, रुकिए, हाँ अब देखिए यहाँ पर एक सतमाला पहाड़ी है। देखिए सतमाला जो आपको दिख रहा होगा, एक सतमाला के बाद कौन सा आपका आ जाएगा, ये कैमूर पहाड़ी है, ठीक है, कैमूर, एक नागा हिल्स, एक पीर पंजाल। तो अब बताइए, अगर मैं आपसे पूछूं कि अगर दक्षिण से उत्तर की तरफ जो पीला कलर किया गया है, येलो कलर किया गया है, उसका सीक्वेंस बताइए, तो आप क्या करेंगे, पहले सतमाला बताएंगे, फिर कैमूर बताएंगे, फिर नागा हिल्स बताएंगे, फिर पीर पंजाल बताएंगे, ठीक है। देखिए अगर मेरे साथ आप जुड़े रहेंगे, इतने आराम से मैं ज्योग्राफी पढ़ा दूंगा कि जो बहुत बड़े टीचर नहीं मतलब उतना सही से बताते, मैं उतना सही से बता दूंगा कि आपके मेनली क्या चाहिए बच्चों को, कि दिमाग में आपको छा जाए बस, ठीक है। वहाँ पर आप करके जो ए बी सी डी जो भी सही है वो करके चले आएँ, बस इतना आपको चाहिए। थोड़ा कॉन्सेप्ट आपको बिल्ड करना, और हर चीज़ मैं हिस्ट्री तक मैप से ही पढ़ाता हूँ, ठीक है, हिस्ट्री तक मैप से पढ़ा देता हूँ, तो ज्योग्राफी तो मैप से पढ़ाऊँगा ही, ठीक है।
सतमाला, कैमूर, नागा, पीर पंजाल। अब देखिए ये क्या है, यहाँ पर मैंने लिख दिया है, पहले नीचे सतमाला आ जाएगा, फिर कैमूर आ जाएगा, फिर नागा आ जाएगा, पीर पंजाल आ जाएगा, ठीक है। तो ये दक्षिण से उत्तर की तरफ ये है, ठीक है, उत्तर से दक्षिण नहीं, दक्षिण से उत्तर। तो दक्षिण से उत्तर कौन सी है? सतमाला। ये देखिए मैं तीर भी लगा दिया हूँ यहाँ, नहीं तो आप कंफ्यूज ना हो ये, ठीक है। ये अब देखिए यह कन्याकुमारी से सटी पहाड़ी है। कौन सी बात कर रहे हैं? कार्डमम की बात कर रहे हैं, ठीक है। कार्डमम कन्याकुमारी से सटी पहाड़ी है, 2019 बीपीएससी में आया है, ठीक है। तो जो आप सब सेवेंटी बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अब देखिए कुछ बात कर लेते हैं महाराष्ट्र में, में ये महाराष्ट्र और कर्नाटक में पश्चिमी घाट को सह्याद्री कहलाता है। तो अगर महाराष्ट्र और कर्नाटक की बात करें तो सह्याद्री कहलाता है क्या? पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट महाराष्ट्र और कर्नाटक में सह्याद्री कहलाता है। इसको पश्चिमी घाट में ही लिखना चाहिए, तो चलिए यहाँ लिख दिए हैं, ठीक है। मतलब मैं क्वेश्चन जैसे ही देखता था वैसे ही लिखता था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर सतपुड़ा श्रृंखला के बारे में बात करते हैं, ठीक है। जो सतपुड़ा श्रृंखला है, तो ये सतपुड़ा का की पहाड़ी स्थित क्षेत्र में कौन कौन सी पहाड़ियाँ हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से दो बार क्वेश्चन पूछा गया है। अब आपको डायग्राम थोड़ा नहीं समझ में आ रहा होगा तो मैं बताता हूँ। देखिए यहाँ पर तीन पहाड़ियाँ आपको दिख रही होगी। एक है बड़वानी की पहाड़ियाँ, देखिए मैंने यहाँ पर तीर लगाया है। एक महादेव की श्रृंखला जो या पहाड़ियाँ श्रृंखला कुछ भी कहिए। एक है ये मैकाल, ठीक है। तो ये सतपुड़ा का क्षेत्र है, जो ये ट्रायंगल दिख रहा है ना, ये बड़ा वाला, ये बड़ा वाला ट्रायंगल, ये सतपुड़ा का ही क्षेत्र है। ये देखिए आपको कहीं पर यहाँ पर ये नहीं दिखेगा कि ये मैकाल कहाँ है, या कहीं ये नहीं दिख रहा है बड़वानी कहाँ है, ठीक है। तो वो सिर्फ सतपुड़ा दिख रहा है, क्योंकि इसी सतपुड़ा क्षेत्र में तीन पहाड़ी, ये देखिए सतपुड़ा क्षेत्र में यहाँ पर तीन है, एक ये है और एक ये है और एक ये है, तीनों वही मैं यहाँ पर लिखा हूँ। एक पहला है बड़वानी की पहाड़ियाँ, दूसरा है महादेव की पहाड़ियाँ और तीसरा है ये मैकाल। तो आपसे क्वेश्चन क्या पूछा था कि जो सतपुड़ा पहाड़ क्षेत्र में जो पहाड़ियाँ हैं उनकी कहाँ से, वेस्ट से ईस्ट तक, मतलब मतलब अरेंज करिए। तो वेस्ट से ईस्ट तक कौन सा अरेंज करेंगे? पहले वेस्ट में पड़ेगा बाड़वानी की पहाड़ियाँ, इसके बाद जब इधर थोड़ा चलेंगे पश्चिम से पूरब, ये देखिए हम लिख भी दिए हैं यहाँ पर, ठीक है, पश्चिम से पूरब, इसके बाद महादेव पहाड़ी, इसके बाद मैकाल। तो बड़वानी, महादेव और मैकाल, ठीक है, ये याद रखेंगे, सीक्वेंस बहुत इंपॉर्टेंट है।
अब देखिए महादेव एमपी में है, ये भी सब एमपी में है। ये सिर्फ पूर्व की तरफ, इसमें देखिएगा कौन सबसे पूर्व की तरफ है, मैकाल। तो ये दो बार क्वेश्चन आपके पूछा गया है। पहले पश्चिम से अगर पूरब चलेंगे मैकाल आएगा कि महादेव आएगा। पहले पश्चिम से अगर महाराष्ट्र से चल रहे हैं, गुजरात से चल रहे हैं, पहले आप महादेव का दर्शन करेंगे फिर मैकाल का दर्शन करेंगे, ठीक है। तो ऐसे याद रखेंगे। तीनों ही सतपुड़ा श्रृंखला की श्रृंखला है, सिर्फ मैकाल पूर्व में थोड़ा सा है, ठीक है। तो मैकाल क्या है, पूरब में है। तो आपको समझ में आ गया। अगर पूछे कि पहले मैकाल पड़ेगा कि महादेव, अगर इधर से चल रहे हैं महाराष्ट्र से तो पहले महादेव पढ़ेंगे फिर मैकाल पढ़ेंगे, ठीक है। महाराष्ट्र से महादेव पहले पढ़ेंगे, ऐसे याद कर लेंगे, फिर मैकाल। अब देखिए यहाँ पर छोटा ये देखिए पारसनाथ की पहाड़ियाँ, इसके बारे में है। छोटा नागपुर का पूर्वी छोर पर स्थित है, छोटा नागपुर के इसके शिखर पर श्री शिखर, इसके शिखर पर शिखर जी जैन मंदिर स्थित है। ऊंचाई तेरह सौ पैंसठ मीटर है। झारखंड राज्य के गिरिडीह जिले में पारसनाथ पहाड़ियाँ हैं। इसका नाम जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकार, जो तेईसवें तीर्थंकर हैं, वहाँ तीर्थंकर होते हैं, पार्श्वनाथ के नाम पर रखा गया। अब देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन 2022 में क्वेश्चन आया था कि बटेश्वर जो पहाड़ियाँ है ये पारसनाथ के बारे में इतना है, ठीक है। मतलब पारसनाथ वैसे जो झारखंड के बच्चे होंगे वो ज़्यादा है, क्योंकि आपके भी पेपर में आ जाता है कभी-कभी। तो जितने भी पीसीएस के लोग तैयारी करते हैं किसी भी स्टेट का, सबके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बट अब देखिए ये पीसीएस 2022 में आपके पीसीएस में आया है, यूपी पीसीएस में। तो बटेश्वर पहाड़ियाँ कहाँ है? बिहार में, भागलपुर में। चीन श्रृंखला कहाँ है? मणिपुर में या म्यांमार से मणिपुर तक विस्तृत है चीन श्रृंखला। घोसी पहाड़ी कहाँ है? हरियाणा में। बिल्लाड़ी पहाड़ी कहाँ है? तो ये कर्नाटक में है, ठीक है। तो बिल्लारी कहाँ है? कर्नाटक में। घोसी हरियाणा में। चीन मणिपुर, म्यांमार से मणिपुर तक विस्तृत है। बटेश्वर बिहार में, भागलपुर में। अब देखते हैं यहाँ पर ये लास्ट है। अब देखिए मिरी अरुणाचल प्रदेश में, मेघालय में गारो खासी जयंतिया, तो पहले गारो पड़ता है, ठीक है, फिर खासी पड़ता है, फिर जयंतिया पड़ता है, ऐसे ही सीक्वेंस भी याद रखिएगा। डालमा पहाड़ियाँ झारखंड में है। अब देखिए मुकुंदरा जो पहाड़ियाँ हैं, ये आर एस में पूछा गया था कि मुकुंदरा जो पहाड़ियाँ हैं राजस्थान में विंध्यन पर्वत श्रेणियों का विस्तार है। तो ये पूछा था कि मुकुंदरा पहाड़ियाँ राजस्थान में किस पर्वत श्रेणी का विस्तार है, तो वो बिंद्रा वो विंध्यन का है, ना कि अरावली का लगाएंगे, ठीक है। किसका है विस्तार है, वहाँ पर ऑप्शन में अरावली भी दिया रहेगा, लेकिन गलत हो जाएगा, सब सब अरावली लगाएंगे, लेकिन ये किसका विस्तार है? मुकुंदरा पहाड़िया राजस्थान में विंध्यन पर्वत का विस्तार है। सलहेर चोटी महाराष्ट्र में है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सलहेर चोटी महाराष्ट्र में है।
कोलाई मलाई की पहाड़ी, जो कोलाई और मलाई की पहाड़ी है तमिलनाडु में है। कोडाई कनाल तमिलनाडु के डिंडीगुल जिले में पालनी पहाड़ी में स्थित है। कोडाई कनाल तमिलनाडु के डिंडीगुल जिले में पालनी पहाड़ी में स्थित है, ठीक है। अब देखिए बस इतना ही था आज के, के लिए, ठीक है। I hope आपको मतलब मैं समझा पाया हूँ। अब प्लीज़ आप सब क्या करिए, हाँ ये देखिए पश्चिम से पूर्व तक यहाँ तो बता ही नहीं थे। महादेव आएगा, फिर मैकाल आएगा, फिर छोटा नागपुर आएगा, फिर खासी पहाड़िया, ये आपके पेपर में आया हुआ है। पहले महादेव, फिर मैकाल, फिर छोटा नागपुर, फिर खासी की पहाड़ियाँ, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। डफला पहाड़ी अरुणाचल, मिसमी पहाड़ी अरुणाचल, गारो खासी जयंतिया, ये देखिए गारो खासी जयंतिया है जो मीजो हिल्स है, मिजोरम में है, ठीक है। हजारीबाग का पठार झारखंड में है, ठीक है। गढ़जात पहाड़ियाँ बता चुके हैं अभी, ठीक है। ये देखिए विंध्य, हरिश्चंद्र, ये देखिए बालाघाट महाराष्ट्र में, हरिश्चंद्र महाराष्ट्र में, ठीक है। अब दोदा बेटा नीलगिरी की, ये सब तो अभी बता ही चुके हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको पसंद आ रहा होगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा, थोड़ा सा हमारा भी मोटिवेशन बना रहे, ठीक है। तो मैं दूसरा भी स्टार्ट करने वाला हूँ, वहाँ पर पोल होगा, प्लीज़ Telegram ज्वाइन करके अपना पोल दे दीजिएगा ताकि हमें लगे आपको किसकी ज़रूरत है। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।